हेलो फ्रेंट्स आज हम स्टार्ट करेंगे प्लास 9 की एक्सरसाइज 2.5 को तो 2.5 में क्या है 2.5 में इसमें हम सबसे पहले थोड़ी सीज की जो इडेंटिटी इसमें यूज होंगी हम उसको पढ़ लेंगे ठीक है फस्ट इडेंटिटी इसमें X प्लस Y होल स्केर क्या है X प्लस Y होल स्केर यानि कि A प्लस B का होल स्केर तो वहता है X स्केर प्लस 2XY प्लस Y स्केर दूसरी है इसमें X माइनस Y होल स्केर यानि कि X स्केर माइनस 2XY प्लस Y स्केर थर्ड है इसमें X स्केर माइनस Y स्केर इक्वल टू X plus Y और साथ में X minus Y fourth identity है इसमें X plus A और into X plus B ये बनता है हमारा X square plus A plus B X plus A B ठीक है 1, 2, 3 और ये 4 अब fifth identity हमारी fifth identity हमारे पास है X plus Y plus Z plus Z whole square तो वो होता है X square plus Y square plus Z square equal to sorry plus 2 XY X square plus Y square plus Z Z square equal to 2XY plus 2YZ plus 2Z X ZX लिख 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 लिएं की बात है इसकी नेक्स्ट है हमारी वो है number 6 X plus Y q वो है x q plus y q plus 3xy into x plus y ठीक है और एक है हमारी x minus y q x minus y q में क्यों है x q minus y q minus 3xy और into में x minus y या तो इसको लगा लो या फिर x q minus 3x square y plus 3xy square minus y q मैं ज्यादा इसी को use करूँगा ठीक है क्योंकि यह easy भी है और एक है हमारी x q plus y q plus z q equal to sorry यहाँ पर है minus कर minus कर 3xyz वो होगा हमारा x plus y plus z ठीक है x plus y plus z x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x यह मिलती जूलती identity है इस fifth number identity से ठीक है मिलती जूलती identity है तो इसको ध्यान से revise कर लेना अब करते हैं इसके हम question ठीक है जो हमारा first question है exercise 2.5 का उसमें बोला गया है कि use suitable identity to find the following product हमें identity का use करके इसके questions करने question number one है sorry question number one का हमारा first part है first part में दिया हमें x plus 4 into x plus 10 अब यहां पर हमाई identity use होगी by using identity कौन सी x square sorry x plus a into x plus b equal to x square plus a plus b into में x plus a b ठीक है तो यह मेरा आप क्या है x plus a और x plus b यानि कि यह a है यह b है हम क्या करेंगे इसमें इस identity को put करेंगे तो यहां पर x रखेंगे अब ठीक है तो x कितना है मेरे पास x square है तो उसको हम x square लिख देंगे plus अब मेरे पास a की value कितनी है a की value रख देंगे हम 4 plus में b की value है 10 into में x as it is plus a into b यानि कि 4 into 10 तो x square plus 40 into में x है plus 40 यह हमारा first answer आगया ठीक है उसी तरह से second part आप खुद करना try चलो second हाँ मैं करवा लिता x plus 8 दिये और साथ में x minus 10 दिये by using identity आप दुबारा this identity को लिख लेना मैं direct question करूंगा तो यहां आएगा x square उसके बाद क्या था plus है a मेरे पास 8 है और b मेरे पास minus का 10 है लेकिन बीच में या question में के formula में plus का sign होता है कर दिया into में x plus 8 into minus के 10 तो यहां पर x square आया plus यहां इसको solve करेंगे कितना आएगा चब b के place में था 10 है न तो यहां पर इसको minus किया मैंने यह बन जाएगा 8 minus का 10x और यह बन जाएगा minus के 80 तो x square यहां पर आएगा minus का 2 और यहां पर आएगा x यहां पर 80 यह था हमारा second part ध्यान से करना इसको 8th class में आप लोग इन questions को कर चुके हो ठीक है अब इसका 3rd, 4th, 3rd और 4th, 3rd and 4th homework, 5th part है इसका 5th part में हमें दिया है, अच्छा 3rd और 5th ले लो homework न और 4th part मैं कर देता हूँ 4th part में हमारे पास है, y square plus 3 upon 2 और y square minus 3 upon 2, हमारे पास यह दिया हुए ठीक है, simple है जैसे हमने question किये वैसे ही इसको भी हम कर लेंगे अब अगर हम इस question में ध्यान से देखें तो identity हमारी यूज हो रही है by using identity, x square minus y square equal to x plus y और x minus y फर्क बस इतना है, हमें यह identity बना के देदी है, x plus y और x minus y हमें इसको प्रूव करना है, तो x के place में मेरे बास कितना है, यह y square तो मैं direct के लिख दूँगा, y square लिख दूँगा, और इसका whole square कर दूँगा उसी तरह से, यहाँ पर माइनस का sign है, माइनस लूँगा, 3 upon 2 रख दूँगा और इसका के गर दूँगा, मैं square गर दूँगा, तो हमारा जो answer आएगा, और कितना आएगा, y raise to power 4 minus 339 upon 224, यह हमारा answer, ठीक है, अब करते है, question number इसका 2 question number 2 का first part है हमारे पास, इसमें भी हमें multiply directly करना है, by using identity करना है तो इसको क्या करेंगे, 100 plus 3 लिख लेंगे, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, 100 plus में 7, अब देखो, x plus से, x plus b वाली identities में use होगी, by using identity, x plus a into x plus b equal to x square plus a plus b into में x plus a b, ठीक है, अब क्या करेंगे हम, यहाँ पर x के place में ले ले लेंगे 100 का square, plus a के place में में मेरे पास 3 आ जाएगा, और b के place में ये plus 7 आ जाएगा, x के place में दुबारा से 100 आ जाएगा, plus 3 into 7, ठीक है, तो ये कितना बन गया, 4 0 लग गए, और ये 7, 3, 10, 10 को मैंने इसके साथ multiply करवाया, तो 2 0 इसके आगे, और 3 7s आ 21, जब हम इसको solve करेंगे, तो हमारा answer आएगा, 1 1 0 2 1, ठीक है, अब इसका second part, second part, second part में के करना आपने, 95 into 96 दिया है, तो इसमें के करेंगे, 100 minus 5 कर देना, और 100 minus 4 कर देना, ठीक है, ये question, home work हो गया, उसी तरह से third question है, इसका third part जो है, 104 into 96, तो इसमें के करेंगे, 100 plus 4 कर देंगे, और 100 minus 4 कर देंगे, ये भी आपके लिए, home work है, अब मैं करवाँगा question number third, question number third में दिया, factorize the following using appropriate properties, first part है हमारा, 9x square plus 6xy plus y square, हमें identity का use करके, इसको solve करना है, ठीक है, अब देखो, ये identity, कौन सी हमारी बन रही है, जरा हम ध्यान से देखेंगे, तो कौन सी identity हमारे पास, बनेगी है, पहले तो हम इसके factor करेंगे, देखो, 9 का बात, 9 का जब square करेंगे, तो 3x, 3x का whole square plus, क्योंकि ये जो हमारी identity है, पहले identity लिख लिएना, by using identity, x plus y whole square, equal to x square plus 2xy plus y square, ठीक है, यहाँ पर x square देखो, इसका करूंगा में तो कितना आएगा, 3x का whole square, अब हमें पता है, कि plus का 2y, plus यहाँ पर आएगा, 2 आएगा, और साथ में ये 3 आएगा, into में 3, ठीक है, into में 3 आएगा, और y के place में में मेरे पास क्या है, y है, तो यहाँ के लिए लेंगे हम, 2 into 3 into y, ठीक है, इतना clear है, और साथ में plus, ये y square को हम y square ही, as it is, लिख देंगे, तो देखो, 3x square, प्लस, अगर मैं इसको दुबारा solve करूंगा, तो मेरे पास कितना आएगा, 3x square, 3, 3 is a 9x square, प्लस, 3, 2 is a 6, sorry, यहाँ पर थोड़ी mistake कर गया है, देखो, ये 3x square तो ठीक है, ठीक है, प्लस, अब यहाँ पर 2x y है, तो 2 मेरे पास यह है, x मेरे पास कितना है, 3, 3x, ठीक है, और y मेरे पास y है, और साथ में y का square, देखो, अगर नहीं लगता बता, 9 आपके पास दिया है, 9 को लिखो, और इसको के कर दो, factor कर दो इसके, तो कितना आ जागा, 3, यानि कि यह बन गया, 3x का whole square, 9x था न, तो 9x का बन गया, 3x का whole square, यहाँ पर square भी है, और यहाँ पर बात करते है, 6x y कैसे बना, तो 6x y के लिए मैंने के 2 होगा, इन 2 में 3 होगा, और 7 में 3x होगा, और 7 में 3x होगा, और y होगा, तब जाके 3 to 6, x y बना, और y के place में तो y already है, अब यहाँ के गरेंगे, 3x में ले लूँगा, ठीक है, 3x लिया, और यह जो last में plus का y है, इसको भी साथ में, और whole square करके इसको हम 2 बार लिख देंगे, प्लस y और 3x प्लस y, ठीक है, अब इसका second part, इसके मैं सारे part करवाद हूँगा, second part है इसका, 4y square minus 4y plus 1, अब यहाँ देखो, minus का है, तो identity यूज होई, x minus y का square equal to x square minus 2xy minus, sorry, plus y square, अब देखो, यहाँ क्या करेंगे, 4y रखतूंगा, मैं, 4y square है, तो इसका मतलब कि 2y का whole square, अब 2xy की बात करेंगे, तो 2xy में में मेरे पास 4y है, ठीक है, 4y है, तो 4, अब मेरे पास a की value कितनी है, sorry, x कितना है, 2 रखेंगे न, 2 in 2 में, x मेरे पास कितना है, 4, तो 4 रख दिया, और y साथ में मैंने, 2 है, यहाँ से देखो, 2, ठीक है, इसको मैंने रख दिया, और साथ में, कितना रहेगा, 1, इतना clear है, यह question 8th class में भी थे, ठीक है, तो घबराने वाली बात नहीं है, यहाँ पर क्या करेंगे, जब इसका square, open करके लिखूंगा इसको मैं, तो आ रहेगा, 2y का whole square, minus, 2 as it is, और x के place में रख देंगे, हम यह, 2y, 2y, और y के place में रख देंगे, हम इसको 1 को, plus 1 का whole square, तो इसको दुबारा करने के बाद 1 नहीं आएगा, अब इतना करने के बाद, 2y as it is, और यह plus का 1, यह plus का 1, और इसका whole square, कितना के 2y plus 1, और 2y plus 1, अगर यह question आपको समझ नहीं आएगे, तो comment करके बता देना, मैं दुबारा इसकी वीडियो अपलोड कर दूँगा, ठीक है, अब थर्ड पार्ट है इसका, x square minus y square upon 100, अब x square minus y square upon 100 हमें दिख रहे हैं, तो यहां से मैं पता लगा सकता हूं कि यह कौन से identity है, x plus y और x minus y की, ठीक है, तो यहां पर हम क्या करेंगे, identity को use करते हुए, इसको solve करेंगे, कैसे, देखो, यह identity के हुआ हमारी, x plus y, और x minus y equal to x square minus y square, ठीक है, identity हमारी, यह थी ना, यह, thought identity, x square minus y square, x plus y, x minus y, यह, तो मैंने इस identity को use यहां पर कर दिया, अब देखो, कितना आ जाएगा, यहां पर मैं क्या कर दूँँगा, अब मुझे पता कि x के place में आ जाएगा यह, यानि कि x, और y के, plus y के place में आ जाएगा, y upon, अब 100 को जब मैं तोड़ के लिखूँगा, तो कितना आएगा, 100 को तोड़ के 10, और यहां पर x minus y upon 10, जब इसको further solve करेंगे, तो हमारा answer यह यह आएगा, ठीक है, तो यह थे question number इसका third, अब next जो question है, उनको मैं next वीडियो मिलूँगा, लेकिन उससे पहले आपने के करना, इसके जितने भी example है, 2.5 के example, all example आपके लिए homework है, वो सारे आपने करने हैं, ठीक है, जो नहीं लगेगा पता, उसके आप मुझे बता देना, लेकिन यह सारे आपके लिए example जो है homework है, ठ first question से ले करके, third तक दुबारा से करना, और जितने भी इसके example पिछे book में दिये हैं, वो सारे के सारे, मैं example आपको लिख दूँ कौन कौन से हैं, तो आप करेंगे example number 16, 16 के बाद 17, दो दो पार्ट हैं, तीन तीन जो भी होगा पूरा करना, ठीक है, 18, 18 के तीन पार्ट हैं, दो पार्ट हैं, पूरे करने, और ठीक है, अभी तक इतना ही, उसके बाद next करेंगे, तो example 16, 17, 18 आप के लिए homework है भाई, ठीक है, समझ आया होगा तब प्लीज लाइक, शेर, कुमेंट जरूर करें, और मिलते हैं अब next वीडियो में, next वीडियो में इसके अगले question solve करेंगे, thank you,